तो चार तारीक को नामांकन प्रक्रिया खत्म हो चुके है साथ तारीक आखरी तारीक जो नामांकन वापस लिया रहा सकता है और आज से नामांकन पत्रों की जाच होगी चुनाव आयोग जाच करेगा कि कहीं जो नामांकन में डीटेल्स दी गई है वो गलत तो नहीं है सभी उम्मीदवारों के नामांकन पत्रों की जाच होगी बीजेपी ने सभी 90 सीटों पर अपने जो उम्मीदवार हैं वो उतार दिये हैं कॉंग्रेस ने भी 90 की 90 सीटों पर अपने उम्मीदवारों को उतार दिया है और इसी के साथ में बीएसपी भी 90 की 90 सीटों पर अपने उनको देखा जाएगा की डीटेल्स जो उम्मीदवारों की तरफ से दी गाई हैं, qualification को लेकर, उनके नामों को लेकर, और उनके तमाम तमसंपत्त्ति को लेकर ये सभी डीटेल को जाचा जाएगा, देखा जाएगा, क्या वो authentic या नहीं, क्या वो सच हैं या नहीं, और उसके बाद में अगर किसी में गड़बड़ी पाई जाती है तो उसका नामांकन रद कर दिया जाता है यह आखरी प्रक्रिया है मतदान से पहले चुनाव आयोग की जिसमें तमाम जो दिगज होते हैं या नेता होते हैं जो उमीदवार होते हैं उनके नामांकन पत्रों की जाच की जाती है अगर कोई मिस्टेक या कोई गलती नजर आती है तो उनके नामांकन पत्रों को रदगर दिया जाता है 90 की 90 सीटों पर तमाम बड़ी पाचियों ने अपने अपने उमीदवार अलग-अलग उतारे हैं और इसी के साथ में अब देखना होगा कि चुनाव आयोग जो भी डीटेल्स देखता है क्या सभी ने ऑथेंटिक डीटेल्स दी है या नहीं दी है और अगर किसी की ऑथेंटिक डीटेल्स देखता है